E-Education YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। NCERT की किताबों में वर्ष 2023-24 में काफ़ी बड़ा बदलाव किया गया है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 तथा कोविड को देखते हुए इन किताबों में से कुछ टॉपिक को हटा दिया गया है। जैसे जो टॉपिक रिपीटेड होते थे उनको इसमें से हटाया गया है। इसलिए अब आपको नई किताबों से पढ़ना होगा क्योंकि इसमें सिलेबस को 10 से 20% कम किया गया है। अभी सरकार के द्वारा आपको किताब मिलने में कुछ समय लग सकता है, तब तक आप ई बुक के माध्यम से अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। इन ई बुक्स को आप कहाँ से प्राप्त करें, इसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। तो अब हम NCERT की जो नई किताब 2023 और 24 के लिए सरकार द्वारा अपडेट की गई है, उसको हम NCERT की ऑफिशियल वेबसाइट में देख सकते हैं, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पे हम इन किताबों को पढ़ भी सकते हैं। अब ये क्या हम कैसे करेंगे, तो इसको मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि आप सबसे पहले गूगल इंटरफेस को ओपन कर लें, गूगल सर्च इंजन को, और यहाँ पे आप NCERT, NCERT books लिख दें। जैसे आप यहाँ पे लिखेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे NCERT की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पर शो हो रही है, National Council of Education Research and Training. और यहाँ पे जो टेक्स्ट बुक है पीडीएफ फॉर्म पे आपको प्राप्त होगी। पहली क्लास से लेके बारहवीं क्लास तक के हिंदी, इंग्लिश और उर्दू तीनों भाषाओं में आपको यहाँ पे किताबें अवेलेबल होंगी। यहाँ पे हम इसको जैसे क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं NCERT का जो फ्रंट वेब पेज है वो ओपन हो जाएगा। इसको इंटरफेस भी बोलेंगे। NCERT का जो वेबसाइट का इंटरफेस है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे मेन्यूज दे रखे हैं, हमें इसको नहीं देखना है, हमें केवल अपनी ज़रूरत की जो वस्तु है, BOOKS को डाउनलोड करना है या उसको पढ़ना है, वो हम यहाँ से सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा है सिलेक्ट क्लास, तो यहाँ पे आप क्लास कोई भी यहाँ से चुन सकते हैं, पहली क्लास से लेके बारहवीं तक की। सपोज मैं बारहवीं क्लास का ले लेता हूँ यहाँ पे, तो मैंने जैसे बारहवीं क्लास ओपन करी। अब यहाँ पे मेरे को सब्जेक्ट चूज करना है कि मेरे को कौन से सब्जेक्ट की किताब देखनी है। तो सपोज इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट ऊपर से नीचे तक दिए हुए हैं, तो मैं इकोनॉमिक्स ले लेता हूँ। जैसे मैंने क्लिक किया, अब यहाँ पे आ रहा है सिलेक्ट बुक टाइटल। तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास देखिए कितनी सारी यहाँ पे ऑप्शन आ गए किताबों के। जैसे अगर जिनको इंग्लिश में बुक डाउनलोड करनी है वो यहाँ से कर सकते हैं।
Introductory micro economics, introductory macro economics और व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र, और ये उर्दू में दिया हुआ है जिनको उर्दू में डाउनलोड करनी है। तो हम हिंदी की किताब को देख लेते हैं। तो मैं सबसे पहले व्यष्टि अर्थशास्त्र को क्लिक करता हूँ। यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे करा, आप देखो तीनों ऑप्शन आ गए, ट्वेल्थ क्लास, इकोनॉमिक्स और किताब का नाम आ गया। अब मैं गो पे ऑप्शन को क्लिक करूंगा। जैसे मैं गो पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे मेरी किताब ओपन आ गई, व्यष्टि अर्थशास्त्र एक परिचय। ठीक है, अब यहाँ पे देखो रैशनलाइज कंटेंट न्यू आ गया यहाँ पे कि इसमें क्या चेंजेस हुआ है, इसको हम चेक कर लेते हैं। ओपन करा मैंने तो यहाँ पे देखिए ये आ रहा है, छोटा छोटा लिखा है, इसे थोड़ा बढ़ा लेते हैं। ये दे रखा है the content in this text book was rationalise for 2022 और 23, same as the text books are. इसमें कुछ चीज़ें चेंजेस हुई हैं जो आपके सामने यहाँ पे हैं कि पहले हमारे पास छह चैप्टर हुआ करते थे और आप इसमें एक चैप्टर जो हमारे यहाँ चलता था पहले वो हटा दिया गया है, जो प्रतिस्पर्धा रहित बाजार वाला टॉपिक था विशिष्ट अर्थशास्त्र में, उसको यहाँ से हटा दिया गया है। तो यहाँ से आपने देखा। अब हम यहाँ से प्रीलिम्स में जाके देख सकते हैं। जैसे मैंने क्लिक करा तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पर क्या-क्या चीज़ हैं अवेलेबल, कौन-कौन से हमारे पास इस समय जो इंडेक्स है इसका वो देख लेते हैं। यहाँ पे ये इंडेक्स हमारा विषय सूची, परिचय यहाँ पे है, उपभोक्ता का व्यवहार का सिद्धांत और आपका उत्पादन तथा लागत, पूर्ण प्रतिस्पर्धा की स्थिति में फर्म का संतुलन, और आप यहाँ पे देखेंगे एक चैप्टर और है बाजार संतुलन, जो छठा चैप्टर है उसको यहाँ पर हटा दिया गया है। तो इसमें ये वाला चेंजेस इकोनॉमिक्स में देखने को मिलेगा। और इसी प्रकार हर सब्जेक्ट, हर विषय में कुछ ना कुछ चेंजेस होगा। कुछ पार्ट के अंदर भी कुछ जो आपका कंटेंट है वो चेंज हो सकता है। तो आपको इन किताब को ठीक प्रकार से पढ़ना है जिससे आपको सही प्रकार की जानकारी मिल सके। अब आप इसको एक एक करके चैप्टर वन यहाँ पे जैसे आप ओपन करेंगे, यहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं और ओपन करके देख सकते हैं। जैसे मैंने चैप्टर वन ऑन किया, क्लिक किया तो ये देखिए पहला चैप्टर यहाँ पर आ गया। तो आप इसको यहाँ पर आसानी से पढ़ सकते हैं। और इसको पढ़ने का तरीका भी है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये फुल फुल स्क्रीन पे आ जाएगा, ये देखिए। और आपको लग रहा है फॉन्ट छोटा है तो आप यहाँ से बढ़ा के भी इसको देख सकते हैं। ये आपके सामने देखो फॉन्ट बड़े हो रहे हैं, तो आप यहाँ आसानी से यहाँ पे किताब को देख सकते हैं, उसे पढ़ सकते हैं अगर आप डाउनलोड नहीं करना चाहते। यहाँ पर आपके पास और भी ऑप्शन दिए हुए हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दो पेज आप एक साथ यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये दो पेज हैं, यहाँ पे देखिए आप, आप दो पेज को एक साथ यहाँ पर ओपन कर सकते हैं और उनको आसानी से यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं।
तो यहाँ पे आपने देखा कि हमने किस प्रकार ये जो यहाँ पर इसके इंटरफेस है उसको चेंज करके आप अपने अनुसार इसको कस्टमाइज करके किताब को पढ़ सकते हैं। इसके बाद guidelines for the using QR code. अगर आपको क्यूआर कोड जो यहाँ पे दिया हुआ है कैसे इस्तेमाल करना है, ये देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि मोबाइल में आपका क्यूआर स्कैनर होना चाहिए, फिर आप मोबाइल से क्यूआर स्कैनर कोड को स्कैन करेंगे तो उसके अंदर जो भी ई कंटेंट बनाया गया होगा उस पार्ट से संबंधित और जानकारी दी गई होगी, उसको बहुत आसानी से आप एक्सेस कर पाएंगे और उससे आप बड़े रुचिपूर्ण तरीके से उसको समझ पाएंगे पार्ट को। तो इसका भी आप इस्तेमाल करके देखिए, बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। तो यहाँ पे जैसे पहला चैप्टर में क्लिक करता हूँ यहाँ पे, तो पहला चैप्टर में आप देख रहे हैं यहाँ पर ये ये क्यूआर कोड है। इसको आप मोबाइल से स्कैन करेंगे तो आपको इस पार्ट से संबंधित कई प्रकार की रोचक जानकारी मिलेगी। मल्टीमीडिया के अंतर्गत भी इसमें कुछ वीडियोस या कुछ इंटरैक्टिव क्विज आदि हो सकते हैं, तो इसको आपको एक्सप्लोर करना है। अब आती है बात यहाँ पर कि प्रत्येक एक एक चैप्टर को डाउनलोड करें या पूरी किताब को करें। तो मैं आपको बताता हूँ कि एक एक चैप्टर को डाउनलोड करने से अच्छा है कि आप एक ही बारी में पूरी किताब डाउनलोड कर लें और उसको आप अपने मोबाइल में या अपने टैबलेट में या कंप्यूटर में आसानी से पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको किताबें मिलने में अभी वक्त लगेगा। सरकार ने किताब पब्लिश करने के लिए दे रखी है जिसमें अभी समय है, तो तब तक आपको अपनी पढ़ाई रेगुलर करनी है, क्योंकि आप बोर्ड के स्टूडेंट्स हो। तो आपको ये जो ऑप्शन मैं बता रहा हूँ डाउनलोड कंप्लीट बुक, ये वाला ऑप्शन आपको चुनना है। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर डाउनलोड होने लग गया है। ये देखिए, ये जिप फोल्डर है। जिप फोल्डर मतलब कंप्रेस फोल्डर है जिसमें सारी की सारी किताब आ गई है। अब हम इसको देखेंगे कैसे, हम यहाँ पे जाएंगे क्लिक और ओपन करेंगे। ऐसे आपके मोबाइल में जहाँ पे डाउनलोड फोल्डर होगा वहाँ पे सारी किताब आ जाएगी। अब ये देखिए, ये पूरी की पूरी किताब यहाँ पर आ गई है। ये देखिए this PC down, ये आ गया यहाँ पर डाउनलोड। जैसे मैंने क्लिक किया, ये देखिए ये ये जिप बनी हुई है इसमें। इसको जैसे मैं क्लिक करूंगा डबल क्लिक, तो ये ये पूरी की पूरी जितने पार्ट है इकोनॉमिक्स के वो आ गए। जैसे मैं इसको एक ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैंने पहले क्लिक किया तो ये अभी ओपन होगा यहाँ पे, तो आप देखेंगे कि इसमें क्या डाउनलोड हुआ। एक ही बारी में पूरी की पूरी किताब डाउनलोड हो गई है। ये देखिए, ये देखो, ये आ गया व्यष्टि अर्थशास्त्र एक परिचय। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये पूरी की पूरी किताब डाउन पीडीएफ फॉर्म में आ गई है। देखिए, तो इस प्रकार आप हर एक किताब को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि NCERT ने बहुत सारी किताबों को चेंज किया है और जो पहले का आपका जो सिलेबस था उसको 20 से 30% कम किया है। तो आज आपने इस वीडियो के माध्यम से सीखा कि कैसे बुक को डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल पे, टैबलेट पे या कंप्यूटर पे। और आप चाहो तो उसको ऑनलाइन भी पढ़ सकते हो और अगर आपका नेट बार बार नहीं चलता है, कुछ ऐसी जगह होती है, तो इस सबसे अच्छा है कि आप डाउनलोड कर लें और उसके बाद उसको आसानी से पढ़ते रहें। तो आप इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें ताकि एजुकेशन से संबंधित कोई भी नई जानकारी आती है तो मैं आपको शेयर करता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।